बहुत से लोग कहते हैं ये दो गवाह हैं कौन? कई लोगों के अपने अपने विचार हैं। कोई इसको मूसा और एलिया कहता है, कोई मूसा और हनोक कहता है, कोई एलिया और हनोक कहता है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। परंतु हम देखेंगे कि परमेश्वर का वचन जो है वो क्या कहता है। प्रभु यीशु मसीह के मधुर नाम में आप सबको जय मसीह की। प्रभु आप सबको बहुतायत से आशीष दे, आमीन। हम बात कर रहे हैं प्रकाशित वाक्य की पुस्तक के विषय में। प्रकाशित वाक्य के इस श्रृंखला में आप सभी का स्वागत है। प्रकाशित वाक्य में सात खंडों में से हम चौथे खंड में हैं, परमेश्वर का न्याय और सात तुरहियों का परिचय। पिछले संदेश में हमने प्रकाशित वाक्य ग्यारह अध्याय एक से तीन के विषय में उसके सोलहवें भाग के विषय में सीखा था। आज हम प्रकाशित वाक्य ग्यारह अध्याय एक से तीन के ही विषय में जो है सीखेंगे उसके सत्रहवें भाग में। हम यहाँ पर पहले इन पदों को पढ़ लेते हैं। प्रकाशित वाक्य ग्यारह अध्याय एक से तीन के पदों को पढ़ लेते हैं। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, फिर मुझे नापने के लिए एक सरकंडा दिया गया और किसी ने कहा, उठ, परमेश्वर के मंदिर, वेदी और उसमें उपासना करने वालों को नाप ले, पर मंदिर के बाहर का आंगन छोड़ दे, उसे मत नाप, क्योंकि वह अन्यजातियों को दिया गया है और वह पवित्र नगर को बयालीस महीने तक रौंदेंगी। मैं अपने दो गवाहों को यह अधिकार दूंगा कि टाट ओढ़े हुए एक हजार दो सौ साठ दिन तक भविष्यवाणी कर। इसकी व्याख्या जो है तीन प्रकार से की गई है। परमेश्वर का मंदिर, वेदी और उसमें उपासना करने वालों को नापना पहला। दूसरा है मंदिर के बाहर का आंगन को छोड़ दे, उसे मत नाप, क्योंकि वह अन्यजातियों को दिया गया है कि उसे बयालीस महीने तक रौंदे। तीसरा है परमेश्वर के दो गवाह जिसे यह अधिकार दिया गया है कि एक हजार दो सौ साठ दिन तक भविष्यवाणी करें। इनमें हम जो है दो चीजों को देखेंगे। पिछले संदेश में हमने अन्यजातियों के बारे में सीखा था, परंतु आज हम जो है बयालीस महीने और एक हजार दो सौ साठ दिन अर्थात बारह सौ साठ दिन के विषय में सीखेंगे कि ये क्या है, क्योंकि बयालीस महीने तक जो है आंगन को रौंदने का काम दिया गया है अन्यजाति के लोगों को, और यहां पर जो है एक हजार दो सौ साठ दिन यानी बारह सौ साठ दिन तक जो है भविष्यवाणी करने का अधिकार जो है इन दो गवाहों को दिया गया है। बयालीस महीने और बारह सौ साठ दिन जो है वो क्या है, ये दोनों बातें एक ही समय को प्रकट करती हैं। जी हाँ, बयालीस महीने को जब आप काउंट करेंगे तो वो आएगा साढ़े तीन साल। जब आप बारह सौ साठ दिन को काउंट करेंगे वर्षों में तो वो आएगा साढ़े तीन साल। जी हाँ, ये दोनों जो समय काल दिया गया है बयालीस महीने का और बारह सौ साठ दिन का, ये साढ़े तीन साल का समय काल जो है वो दिया गया है इस अवधि में। क्योंकि इस अवधि में क्या होगा, जो अनजाति के लोग हैं वो बयालीस महीने तक यानी साढ़े तीन साल तक जो है आंगन को परमेश्वर के आंगन, मंदिर के आंगन को रौंदते रहेंगे। और ये जो दो गवाह हैं ये साढ़े तीन साल तक लगातार जो है वो भविष्यवाणी करते रहेंगे, लोगों के विरोध में, इस संसार के विरोध में और बहुत सी चीजों के बारे में जो है ये भविष्यवाणी करते रहेंगे। ये ध्यान देने की बात है। प्रत्येक महीने में बिब्लिकल हिसाब से जब आप देखेंगे प्रत्येक महीने में तीस दिन होते हैं, ठीक है। तीस दिन का मतलब क्या है कि कैसे हम इसको काउंट कर सकते हैं, मैं आपको थोड़ा सा काउंट करना भी बता देना चाहता हूं और bible से ही बताऊंगा ताकि आप अच्छे से समझ जाएं। उत्पत्ति सात अध्याय उसका ग्यारहवां पद जब आप पढ़ेंगे तो वहां लिखा है जल प्रलय दूसरे महीने के सत्रहवें दिन आया था। कब आया था? दूसरे महीने के सत्रहवें दिन को आया था। उत्पत्ति आठ अध्याय तीन चार पद जब आप पढ़ेंगे, सातवें महीने के सत्रहवें दिन पानी घटने लगा, ठीक है, पानी घटने लगा। फिर है दूसरे माह से सातवें माह तक पूरे पांच महीने तक जल प्रलय पृथ्वी पर रहा। कैसे? उत्पत्ति सात अध्याय चौबीस पद को जब आप पढ़ेंगे, और जल पृथ्वी पर एक सौ पचास दिन तक पर, परबल रहा है, एक सौ पचास दिन तक। जब आप एक सौ पचास को तीस दिन से भाग करेंगे तो वहां पर पांच महीने का समय निकलकर अपने आप आ जाएगा। जी हाँ, और तीस दिन को जब पांच से गुणा करेंगे तो वहां डेढ़ सौ दिन अपने आप आ जाएगा। और इस तरीके से ये बयालीस महीने या आप बारह सौ साठ दिन जो हैं, ये साढ़े तीन साल का जो दिन है, जो समय, जो अवधि है, वो निकलकर आपके सामने जो है वो आ जाएगी। बयालीस, मैंने जैसे बताया बयालीस महीने का और एक हजार दो सौ साठ दिन का अर्थ जो है वो साढ़े तीन वर्ष तक का है। बयालीस महीने अर्थात साढ़े तीन वर्ष अंत के दिनों में ये महाकलेश काल का समय काल है। ध्यान दीजिएगा, ये यहां पर एक चीज ध्यान देने की बात है कि ये जो है साढ़े तीन वर्ष है क्या? ये साढ़े तीन वर्ष जो है महाकलेश काल के हैं, जो बयालीस महीने तक आन, आंगन को रौंदने का काम जो है वो करते रहेंगे। और ये जो दो गवाह हैं ये क्या करेंगे? ये भविष्यवाणी जो है वो साढ़े तीन साल तक करते रहेंगे। प्रकाशित वाक्य ग्यारह एक से तीन के तेरहवें और चौदहवें भाग में के वीडियो को जब आप देखेंगे तब आप समझेंगे कि यीशु मसीह के बलिदान के बाद आंगन की सेवकाई या उपासना जो है वो समाप्त कर दी गई। आंगन की जो भी सेवकाई थी, जब आप इन दो वीडियो को देखेंगे, तेरहवां भाग और इसका चौदहवां भाग जो देखेंगे, तो उसमें आप देखेंगे कि यीशु मसीह के बलिदान के बाद जो है आंगन की जो सेवकाई हुआ करती थी, जहां आंगन में बलिदान हुआ करते थे और भी बहुत सी चीजें होती थी, वो जो है वो समाप्त जो है वो कर दी गई है। यहाँ पर परमेश्वर का वचन जो ये बताता है कि आंगन में क्या था, होम बलि की वेदी थी। आप निर्गमन अड़तीस आठ और निर्गमन चालीस का छह पढ़ेंगे तो वहां पर बहुत से बलिदान हुआ करते थे, पशु बलिदान, पक्षियों के बलिदान जो है वो हुआ करते थे, परंतु प्रभु यीशु मसीह के बलिदान के बाद जो है वो समाप्त हो गए। परंतु बलिदान हमें चढ़ाना है, परमेश्वर को बलिदान आज भी चढ़ाना है, मगर किसी पशु का या पक्षी का बलिदान नहीं चढ़ाना है। आज हम लोग बहुत से पशुओं का और पक्षियों का बलिदान चढ़ाते हैं, ये गलत है, ये नहीं चढ़ाना है। तो कौन सा बलिदान चढ़ाना है, ध्यान करें रोमियो बारह अध्याय उसका पहला पद। इसलिए हे भाइयों, मैं तुमसे परमेश्वर की दया स्मरण दिलाकर विनती करता हूं कि अपने शरीरों को जीवित और पवित्र और परमेश्वर को भाता हुआ बलिदान करके चढ़ाओ, यही तुम्हारी आत्मिक सेवा है। जी हाँ, हमें क्या करना, अपने शरीर को पवित्र बनाना है पहले, हैं, और उसे जीवित बनाना है। जीवित का मतलब क्या है, अगर हम पाप करते हैं, लिखा ना परमेश्वर का वचन कहता है कि पाप की मजदूरी तो मृत्यु है, ठीक है। तो हम अगर पाप में जीवन जी रहे हैं तो हम मृत्यु की दशा में जीवन जी रहे हैं, परंतु जब हम पाप को दूर करते हैं तो ये मृत्यु हमसे दूर होती है, तो हमारे अंदर जीवन अर्थात प्रभु यीशु मसीह का प्रवेश होता है और हम जीवित बनते हैं। तो हमारा शरीर पवित्र होता है जब हम पाप से दूर होते हैं। जब हम पाप से दूर रहते हैं तो जीवन हमारे जीवन हमारे अंदर शरीर में जीवन प्रवेश करता है, और यही जो परमेश्वर को यही चीजें भाती हैं, और हमें प्रत्येक दिन परमेश्वर को चढ़ाना है, अपने आप को धोकर पवित्र और साफ करके जो है परमेश्वर को समर्पित करना, क्योंकि परमेश्वर पवित्र है। परमेश्वर कोई भी अशुद्ध चीज परमेश्वर को नहीं चढ़ाई जाती है, सब शुद्ध चीजें जो है चढ़ाई जाती है। तो हम अपने आप को शुद्ध और पवित्र करें और परमेश्वर को प्रत्येक दिन चढ़ाएं, तो परमेश्वर जो है वो हमें हमारे बलिदान को क्या करेगा, ग्रहण करेगा। आंगन में पीतल की हौदी हुआ करती थी। निर्गमन तीस और उसका सत्रह इक्कीस से पढ़ेंगे। आंगन में पी, पीतल की हौदी थी जिसमें पानी भरा होता था, जिसमें याजक जो थे जब पवित्र स्थान में प्रवेश करते थे तो वो अपने हाथ और पैरों को धोकर जो थे उसमें प्रवेश करते थे। और ये जल जो था ये शुद्धता का प्रतीक था। जब आप प्रकाशित वाक्य ग्यारह एक से तीन का चौदहवां भाग जब आप वीडियो देखेंगे तब वे हौदे और उसमें रखे जल का वर्णन किया गया है। आप उसमें देख और सुन सकते हैं कि जो आंगन में हौद था जिसमें पानी भरा रहता था, उसका क्या मतलब, वहां पानी भरने का क्या कारण था कि अपने आप को शुद्ध करना, हाथ और पैर को धोकर जो है वो शुद्ध करने की जो विधि थी यहां पर है। यहां अब जो है वो बहुत सी चीजें जो हैं यहां पर आ गए आ गया, परंतु यहां हौद और उसके जल के बारे में एक और जो भेद है जो मैं आपको बताना चाहता हूं। यिर्मयाह दो अध्याय उसका तेरहवां पद, ध्यान दीजिएगा।
क्योंकि मेरी प्रजा ने दो बुराइयां की हैं, उन्होंने मुझ बहते जल के सोते को त्याग दिया और उन्होंने हौद बना लिए, वरन ऐसे हौद जो टूट गए हैं और जिनमें जल नहीं रह सकता। हौद क्या है? हौद किसका प्रतीक है? अब यहां पर जो है हौद किसका प्रतीक है? कलीसिया का प्रतीक है। हर एक ने अपनी अपनी कलीसिया नियुक्त कर दी है कि मसीह हमारे पास है। मसीह को अपने तक सीमित कर लिया है कि मसीह हमारे पास है, बस यह है। हर एक मतलब ऐसे हौद, ये ये जो है परमेश्वर का वचन बताता है कि ये टूटे फूटे हौद हैं, ये जो है ये टूटे फूटे हौद हैं और इसमें जो है जल समा नहीं सकता है। यानी जल का मतलब, जल किसका प्रतीक है? यीशु मसीह को कहा कि जीवन का जल यीशु मसीह है। तो वो जीवन का जल क्या है? एक बहता हुआ सोता है, मगर उसको कलीसिया जैसे हौद बनाकर जो है हमने अपने तक सीमित कर लिया। तो आंगन की जो मिनिस्ट्री है वो किस रूप में दिखाई दे रही है? वो कलीसिया रूपी हौद में दिखाई दे रही है। मसीह को वहां तक सीमित कर लिया है। तो ये जो चीजें हैं ये ध्यान करने की बात है कि मसीह जो है एक जगह नहीं हो सकता, क्योंकि कलीसिया जो है मसीह को बांध कर नहीं रख सकती। इसलिए यिर्मयाह में परमेश्वर कहता है कि मेरे लोगों ने दो बुलाई बुराई करी है, मुझ जल के सोते को त्याग कर अपने लिए हौद यानी कलीसिया बना ली है, वरन टूटे फूटे हौद हैं, ऐसी कलीसिया है जिसमें प्रभु ठहर नहीं सकता है। और यहां पर जो है, यहां पर ये जो दो गवाह, ये कौन है? इनके बारे में भी जान लें कि ये जो दो गवाह हैं ये वही भविष्यवाणी कर रहे हैं जहां जो है आज सेवकाई आंगन की की जा रही है, है? उन टूटे फूटे हौदों की जो की जा रही, उनके विरोध में जो है परमेश्वर के ये जो दो गवाह हैं ये गवाही गवाही जो है वो दे रहे हैं। अब बहुत से लोग कहते हैं ये दो गवाह हैं कौन? कई लोगों के अपने अपने विचार हैं। कोई इसको मूसा और एलिया कहता है, कोई मूसा और हनोक कहता है, कोई एलिया और हनोक कहता है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। परंतु हम देखेंगे कि परमेश्वर का वचन जो है वो क्या कहता है कि ये जो दो गवाह हैं ये कौन है, इन दोनों में से कौन हो सकते हैं। यहूदा एक और उसके चौदहवें पद में लिखा हुआ है कि हनोक जो था वो भविष्यवक्ता था, उसने भी प्रभु यीशु मसीह के आने की भविष्यवाणी करी। और हनोक कब था? आदम से सातवीं पीढ़ी में जो था वो हनोक हुआ था। परमेश्वर का वचन इस बात को बताता है, जब आप उत्पत्ति पांच अध्याय पढ़ेंगे तो वहां पता चल दे, चल जाएगा। और हनोक जो था परमेश्वर के साथ साथ चलते चलते लोप हो गया, परमेश्वर का वचन कहता है। यानी तीन सौ पैंसठ वर्ष तक जो था वो इस पृथ्वी पर जीवित रहा। मैं आपको रेफरेंस दे रहा हूं, उत्पत्ति पांच अध्याय उसका चौबीस और इब्रानियों ग्यारह पांच। हनोक शरीर समेत जो है वो उठा लिया गया, शरीर समेत जो है वो उठा लिया गया है। मगर परमेश्वर का वचन एक बात कहता है, मेरे ख्याल से पता नहीं लोगों का ध्यान उस वचन की ओर जा गया या नहीं गया कभी, वो ध्यान करने की बात है कि देखिए शरीर समेत एलिया भी उठाया गया, परंतु एलिया जो था वो यूहन्ना के यूहन्ना बपतिस्मा दाता के रूप में आया। परंतु यहां हनोक की बात करेंगे, मगर हनोक की बात करने से पहले एक पद जरूर पढ़ना चाहेंगे, उसको समझना जरूरी है। इब्रानियों नौ का सत्ताईस, और जैसा मनुष्यों के लिए एक बार मरना और उसके बाद न्याय का होना नियुक्त है। देखिए, परमेश्वर ने जितने भी पृथ्वी पर मनुष्य बनाए हैं, सबका एक बार मरना निश्चित है। यीशु मसीह भी, क्योंकि वो मनुष्य बनकर आया, जब मनुष्य बनकर आया तो उसका मरना भी निश्चित था, और वो मरा भी और तीसरे दिन जी उठा और स्वर्ग गया। एलिय्याह जो था वो शरीर समेत उठा लिया गया, परंतु परमेश्वर का वचन ये बताता है, जब आप परमेश्वर के वचन को पढ़ेंगे तो आप पढ़ सकते हैं यीशु मसीह क्या कहता है परमेश्वर के एलिय्याह के बारे में। मत्ती सत्रह नौ से तेरह, मरकुस नौ ग्यारह से तेरह तक जब आप पढ़ेंगे तो वहां यीशु मसीह कहता है, तुम चाहे मानो या ना मानो, एलिय्याह जो आने वाला था वो आ चुका है। चेलों ने समझ लिया ये किसके विषय में कह रहा है, यानी यूहन्ना बपतिस्मा दाता के रूप में। ये एलिय्याह जो है यूहन्ना बपतिस्मा दाता के रूप में आया और वो मारा गया, क्योंकि मनुष्यों का एक बार जो जिस मनुष्य ने इस पृथ्वी पर एक बार जन्म लिया है उसका मरना निश्चित है और फिर न्याय का होना नियुक्त किया गया है सबके लिए। तो यहां पर जो है एलिय्याह भी जो है आके मरा, परंतु हनोक के विषय में यह बात नहीं लिखी है, हनोक के विषय में यह बात नहीं लिखी। तो हनोक का जो है वो आना निश्चित है बिल्कुल। अब हनोक के साथ एलिय्याह आएगा या मूसा आएगा या परमेश्वर जानता है फिर कौन होगा। यहां पर इन पॉइंटों को ध्यान देने की बात है। और मनुष्य के रूप में हनोक का एक बार मरना फिर निश्चित है, क्योंकि एक बार फिर नहीं, मतलब वो पहली बार मरेगा, क्योंकि हनोक का मरना निश्चित किया गया है। इसलिए यहां पर जो है हनोक का होना निश्चय किया गया है, क्योंकि परमेश्वर का वचन जो है सबके लिए समान है और सब में पूरा होता है। तो मेरे प्यारे भाइयों बहनों, यहां जो भविष्यवाणी साढ़े तीन साल तक की जा रही है, साढ़े तीन साल तक आंगन को रौंदा जा रहा है, साढ़े तीन साल तक जो है वो परमेश्वर अपने भविष्यवक्ताओं से जो है वो भविष्यवाणी कराएगा। ये अंत समय की भविष्यवाणी होगी। ये भविष्यवाणी क्या होंगी इनको आगे जाके जो है हम देखेंगे। जैसा जैसा प्रकाशित वाक्य में आगे बढ़ते जाएंगे इन भविष्यवाणियों की तरफ ध्यान करते जाएंगे। प्रभु आप सबको आशीष दे। आमीन।